गाइस मैंने लिया है 45 डेज का ट्रेडिंग चैलेंज, जिसमें मैं देखने वाला हूँ क्या मैं 45 डेज में एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाऊंगा, जिसका आज है Day 36। फिर गाइस आज हमारे यहाँ पे बहुत ही जोर से बारिश आया और बारिश आने के बाद बहुत ही ज़्यादा बर्फ भी गिरा आज। फिर गाइस बैठ गए हम अपने ट्रेडिंग सेटअप पर और फिर लगाए कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो हमारे आज के मार्केट के लिए काम आएंगे। फिर गाइस मार्केट खुला आज almost 200 points gap down. Gap down खुलने का ये रीज़न था कि आज ईरान और इसराइल में दोनों में वार जैसा सिनेरियो बना हुआ है, इसीलिए मार्केट बहुत नीचे आया। यूएस मार्केट हो गया या फिर डाउजोन या नेस्डेक, हर कोई फॉल किया हुआ था, इसीलिए निफ्टी जो था आज गैप डाउन हुआ। निफ्टी में बड़े बड़े जो स्टॉक्स थे सब आज गैप डाउन ओपन हुए थे। अगर आज आप निफ्टी में न्यूज़ सुन के अगर आए होंगे कि मार्केट आज बहुत फॉल करेगा, 5% 10% इतना फॉल कर जाएगा निफ्टी, तो आज आपका बहुत बुरा कटा होगा। मार्केट आज सुबह सुबह थोड़ा मतलब पैनिक सेलिंग टाइप सिनेरियो क्या था, एक से दो, दो से तीन कैंडल नीचे गया। नीचे जाने के बाद मार्केट में अगर आप यहाँ कहीं पे पुट लिए होते और न्यूज़ का बेसिस में अगर आप यहाँ पे कहीं एंट्री किए होंगे तो आपका आज बहुत बुरा कटा। आज मार्केट पैनिक सेलिंग जैसा सिनेरियो किया पर गिरा नहीं और पूरा वी शेप रिकवरी के साथ पूरा जो जो यहाँ पे पुट लिए थे सबका स्टॉप लॉस हिट किया और बहुत अच्छा मार्केट ऊपर भी चला गया। ऊपर जाने के बाद निफ्टी ने अपना डे हाई को भी ब्रेक कर दिया। डे हाई को ब्रेक करने के बाद निफ्टी में चार कैंडल बड़ी ग्रीन कैंडल गई, जिसमें कैंडल प्रीमियम में भी बहुत अच्छा स्पाइक था, पर यह भी सस्टेन ना हो पाया और तीन कैंडल के साथ वापस नीचे आ गया। नीचे आने के बाद मार्केट हो गया था पूरा साइडवेज। साइडवेज होने के बाद मैंने ऑब्जर्व किया कि 22,400 पे अगर आप ओआई डाटा देखोगे तो बहुत ज़्यादा कॉल राइटर्स थे, जिसका मतलब ये था कि मार्केट नीचे गिरेगा, जिसका मतलब ये था कि मार्केट वहाँ से नीचे गिरेगा। तो 22,400 पे जैसा ब्रेकआउट जैसा सिनेरियो किया हुआ था और पर ब्रेकआउट नहीं किया और उसके बाद से एक कैंडल नीचे आई जो बिग बार कैंडल स्मॉल छोटा सा एक big bar candle type formation किया हुआ था, इसीलिए मैंने यहाँ पे एक, एक लॉट से ऑप्शन सेलिंग किया और फिर स्टॉप लॉस रखा ये 22,400 यही कैंडल का हाई के ऊपर में। और उसका बाद से फिर गाइस जैसा, जैसा ही मार्केट में मैंने एंट्री किया और वैसे ही मार्केट में डायरेक्शन में मूव किया। मार्केट में एंट्री करते ही मुझे लॉस तो दिखने शुरू, मतलब आज लॉस तो मे-, मेरा हंड्रेड रुपीज़ का भी नहीं हुआ था। और फिर मार्केट में डायरेक्शन में मूव भी किया। मूव करने के बाद one two three four five six छः कैंडल गाइस मेरा साइड में आया और फिर मैंने यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लिया।
क्योंकि प्रीवियस सपोर्ट यही था और मैं ज़्यादा रिस्क लेने नहीं चाहता था क्योंकि हमारे यहाँ पे मौसम भी बहुत ख़राब हो चुका था, बार बार लाइट आ रहा था, जा रहा था, आ रहा जा रहा था, इसीलिए मैंने सोचा कि रिस्क ना लूँ और फिर जल्दी अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाऊँ। तो इसीलिए मैंने कहा ज़्यादा होल्ड नहीं किया और यहाँ पे यहाँ पे एग्जिट कर दिया मैंने।
और आज पहला ट्रेड में मुझे प्रॉफिट हुआ सिक्स हंड्रेड थर्टी एट रुपीज़ का।
फिर गाइस जैसे ही मैंने एग्जिट किया, एग्जिट करने के बाद मार्केट थोड़ा नीचे आया, नीचे आने के बाद मार्केट थोड़ा साइडवेज हो गया, साइडवेज होने के बाद फिर ब्रेकडाउन, फिर एक बड़ी ग्रीन कैंडल, फिर ब्रेक ब्रेकडाउन और फिर मार्केट 22,277 में क्लोज कर दिया आज मार्केट। आज का बस एक ही ट्रेड था मेरा जो कि था यही वाला बस। मेंटेन किया हमने अपना एक ट्रेडिंग जर्नल जिसमें मैंने लिखा day thirty six, six hundred thirty eight rupees profit, total profit ten thousand six hundred seventy one rupees.
अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and comment.